बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होंगे जो ये सोच के वीडियो को नहीं देखेगा, वो सोचेगा कि कैसे कोई आदमी एक हज़ार ऑब्जेक्टिव करा सकता है। नहीं दोस्तों, जैसे कि हम लोगों ने फिजिक्स का पाँच सौ वाला ऑब्जेक्टिव यानी कि पाँच सौ ऑब्जेक्टिव वाला जो सीरीज शुरू किया था, उसी तरीके से biology का एक हज़ार ऑब्जेक्टिव वाला शुरू किया, क्योंकि biology में दोस्तों ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो वो बहुत ज्यादा बनता है फिजिक्स के कंपैरिजन में, ठीक है। इसलिए मैं आपको एक हज़ार vvi objective कराऊंगा और मैं दोस्तों आपको गारंटी देता हूं पैंतीस नंबर आपका आएगा ही। अब ऐसा नहीं कि एक हज़ार ऑब्जेक्टिव जो है एक ही वीडियो में करा देंगे, क्योंकि अगर एक हज़ार ऑब्जेक्टिव को एक वीडियो में कराने लगे तो कम से कम दस घंटा का वीडियो बन जाएगा, क्योंकि एक सौ ऑब्जेक्टिव को अगर एक घंटा में, क्योंकि डिस्कशन भी थोड़ा बहुत करना है, तो अगर एक सौ ऑब्जेक्टिव करके एक घंटा लगेगा तो कम से कम दस घंटा लग जाएगा, समझ रहे हैं। इसलिए Part-1 Part-2 यानी कि दस पंद्रह पार्ट में आपका जो है एक हज़ार ऑब्जेक्टिव कंप्लीट हो जाएगा। तो आज की इस वीडियो में हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं एक हज़ार vvi selected objective, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछे जाएंगे। पैंतीस मार्क्स का आपको, आपको टेंशन नहीं होगा, बिल्कुल भी नहीं होगा। फिजिक्स का हम लोगों ने शुरू किया, उसी तरीके से biology का भी शुरू कर रहे हैं। तो पैंतीस ऑब्जेक्टिव आपका कहीं नहीं गया, बस आपको शुरू से लेकर के अंत तक पार्ट बाय पार्ट जो भी वीडियो आएगा आपको शुरू से लेकर आखिर तक सबको देखना है, ठीक है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। biology का आज पहला पार्ट है, उसी तरीके से सेकंड पार्ट आएगा। अगर ये वीडियो आप बाद में देख रहे हैं तो प्लीज डिस्क्रिप्शन पे जाइए, लिंक वहां पे आपको Part-2 का मिल जाएगा। तो सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है, आम के फल में खाने वाला भाग है। जो हम लोग आम के फल में जो खाने वाला भाग यानी कि जो भाग को खाते हैं आम का, वो कौन सा भाग है? बाह्य फल भित्ति, मध्य फल भित्ति या फिर अंत फल भित्ति या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जो है वो है मध्य फल भित्ति, ठीक है, क्योंकि उसका जो छिलका होता है उसको भी नहीं खाते हैं और जो अंदर उसका बीज होता है, देहाती भाषा में हम लोग कोसी बोलते हैं, उसको भी नहीं खाते हैं। तो यानी कि मध्य भित्ति हो गया। बहुत कोई यहाँ पर बाहरी लगा देता है, बोलता है कि नहीं हम लोग कच्चा में जो है छिलका वाला को खा लेते हैं। ऐसा नहीं है, आपको यहाँ पर पकने के बाद आंसर हम लोगों को एजुकेशन के हिसाब से, खाने वाला तो आदमी कुछ भी खा लेता है, अब आंसर वही नहीं देंगे ना, ठीक है। तो आपको आंसर वो देना है, तो मध्य फल भित्ति जो आपका राइट आंसर होगा। अब देखेंगे next question, question number two, समसूत्री विभाजन होता है। ये जो समसूत्री विभाजन है ये कहां पर होता है? कायिक कोशिका में, जनन कोशिका में या फिर दोनों में? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो है कायिक कोशिका, कायिक कोशिका में, यानी कि ऑप्शन ए, ठीक है। तो समसूत्री विभाजन जो है वो कायिक कोशिका में होता है। सभी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, प्लीज आप नोट करते हुए या फिर स्क्रीनशॉट लेके जाइए और जिसका आंसर आपको आता है तुरंत आंसर को कमेंट कीजिए, इससे आपका कॉन्फिडेंस लेवल जो है वो बढ़ेगा, ठीक है, और आपको मालूम भी पड़ेगा आप कितना पानी में है। देखिए थर्ड क्वेश्चन, बिना निषेचन के फल बनाने की प्रक्रिया को कहते हैं। जो हम लोग बिना निषेचन के जो फल बनाते हैं उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? पॉलीकार्पिक कहते हैं, पार्थेनोकार्पिक कहते हैं, क्या कहते हैं? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो है पार्थेनोकार्पिक। क्या कहते हैं? Option B parthenocarpic. तो बिना निषेचन के जो फल बनाने की प्रक्रिया है उसको हम लोग पार्थेनोकार्पिक कहते हैं, यानी कि ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा। अब देखेंगे next question, question number four, इनमें से किसमें आंतरिक निषेचन नहीं होता है? मतलब पूछ रहा है कि पक्षी, मेढक, स्तनपायी, इनमें से किसमें आंतरिक निषेचन नहीं होता है। यहाँ पर यहाँ पर नहीं है। स्टूडेंट जो है अक्सर इस पे कंफ्यूज हो जाते हैं, नहीं को छोड़ देते हैं और उसको समझ लगता है निषेचन होता है, बस किसी में भी लगा देगा, ठीक है। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा मेढक। मेढक में जो है आंतरिक निषेचन नहीं होता है, ठीक है, मेढक में आंतरिक निषेचन नहीं होता है, बाकी बाह्य निषेचन मेढक में होता है। अब देखिए next question, question number five, द्विखंडन एक प्रकार का क्या है? कायिक परिवर्धन है, अलैंगिक जनन है, लैंगिक जनन है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो द्विखंडन जो है वो एक प्रकार का क्या है? तो दोस्तों ये है अलैंगिक जनन, यानी कि ऑप्शन बी। तो द्विखंडन जो है एक प्रकार का अलैंगिक जनन है, एक प्रकार का अलैंगिक जनन। अब देखेंगे next question, question number six, इनमें से कौन अंडज है? एकिडना, कंगारू, गाय या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आप लोग बताएंगे हमें कि इनमें से कौन जो है अंडज है, एकिडना है, कंगारू, कौन नहीं है, ये कौन है यहाँ पर लिखा हुआ है। तो दोस्तों सिक्स का जो आपका राइट आंसर होगा वो होगा एकिडना, यानी कि ऑप्शन ए। ठीक है, तो इनमें से एकिडना जो है वो अंडज है। अब देखिए एकिडना अंडज है। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आपका हो जाएगा सेवन, इनमें से पूरे जीवन में एक ही बार पुष्पित होते हैं, यानी कि पूरे जीवन भर में सिर्फ एक ही बार पुष्पित होता है कौन? बांस, आम या फिर तार का पेड़, जो हम लोग तार मतलब होता है। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है बांस, बांस यानी कि ऑप्शन ए। तो बांस जो है वो अपने जिंदगी में, अपने जीवन में बस एक ही बार पुष्पित होता है, फिर उसके बाद वो मर के फिर दूसरा चीज दे देता है। जैसे आप बांस के झाड़ देखे होंगे, वहां पर क्या होता है, बैम्बू, हम लोग इसमें इंग्लिश में क्या बोलते हैं, बैम्बू। ठीक है, bamboo, B A M B double O B double O, तो बैम्बू स्पेलिंग होता है, शायद गलत हूं मैं। तो देखिए इसका जो जीवन होता है बांस का, वो एक ही बार बनता है, उसके बाद उसको काट दिया जाता है, फिर वो दूसरा बच्चा दे देता है, लेकिन वो खुद नहीं बनता है। ठीक है, तो जीवन में एक ही बार पुष्पित होता है बांस। अब देखिए next question, question number eight, निम्नलिखित में से कौन द्विगुणित है? बताइए निम्न में से कौन, पराग, अंड या फिर ए तथा बी दोनों। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा आपका युग्मनज, यानी कि ऑप्शन डी। बहुत लोग यहाँ पर कंफ्यूज में क्या करेंगे, वो सी को लगा देगा कि नहीं यहाँ पर सी होगा। देखिए ऐसा अक्सर जो है ना, अक्सर सही होता है सी, लेकिन कभी कभी गलत हो जाता है, इसलिए आप लोग को पढ़ना जरूरी है। तो निम्न में से जो है युग्मनज जो है वो द्विगुणित होता है। ठीक है, एट का आपका राइट आंसर क्या हो गया, डी। अब देखिए next question, question number nine, किस फल का बीज चोल खा, मतलब कि बीज चोल खाया जाता है? मतलब सिंपली पूछ रहा है कि कौन सा फल है जिसका हम लोग बीज को खा सकते हैं, ये आपको क्वेश्चन पूछ रहा है, शरीफा का, लीची का या फिर जायफल का या फिर इनमें से सभी का। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा इनमें से सभी का। ठीक है, तो शरीफा का भी, लीची का भी और जायफल का भी जो है बीज को खाया जाता है, खाया जा सकता है, जरूरी नहीं सब कोई खाता होगा। ठीक है, अब देखिए next question, question number ten, सब समयुग्मकी पाई जाती है। आप लोग बताइए ये जो समयुग्मकी है ये कहाँ पर पाई जाती है? शैवाल में, आवृत बीजी में या फिर अनावृत जीवी में? या जीवी लिखा हुआ, सॉरी ये जीवी लिखा हुआ, मैं भी कंफ्यूज हो गया, यहाँ पर आवृत जीवी लिखा हुआ और यहाँ पर अनावृत जीवी है, या फिर इनमें से सभी। तो दोस्तों बताइए ये जो समयुग्मकी है ये कहाँ पर पाई जाती है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा शैवाल, यानी कि ऑप्शन ए। तो शैवाल में जो है समयुग्मकी पाई जाती है, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। अब देखेंगे next question, question number eleven आपका हो जाएगा, अंड परजक निम्नांकित में कौन है? आप बताइए निम्न में से कौन है जो कि अंड को परजक करता है? सर्प है, मगरमच्छ है, मुर्गी या फिर इनमें से सभी। तो दोस्तों क्योंकि हम लोग जानते हैं सर्प का भी अंडा होता है, मुर्गी का भी होता है, शायद मगरमच्छ का बहुत कोई नहीं जानता होगा, तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? ओबियसली बात है डी हो जाएगा, इनमें से सभी, क्योंकि दो अगर सही हो गया और ए भी नहीं लिखा हुआ है यहाँ पर सी, तो यहाँ पर हमको डी ही लगाना है, चाहे मगरमच्छ का आता हो। देखिए ऑब्जेक्टिव बनाने का नियम क्या होता है, अगर यहाँ पर जैसे पूछा कि भाई बताइए निम्न में से कौन है जो कि अंड को उत्पन्न करता है, एक सर्प करता है हम लोग जानते हैं, मुर्गी करता है जानते हैं, मगरमच्छ के बारे में नहीं जानते। अब यहाँ पर ए तथा सी ये भी ऑप्शन नहीं दिया हुआ है, यहाँ पर इनमें से सभी एक है, तो यही होगा। ठीक है, क्योंकि दोनों को तो टिक लगा नहीं सकते हैं। चलिए अब देखते हैं next question, question number twelve, निम्नांकित में से कौन सत्य फल है? अब बताइए सेब, नाशपाती, काजूला, नारियल काजूला एक फल है, ठीक है, नारियल। तो बताइए इनमें से कौन सत्य फल है, ये आपको क्वेश्चन पूछ रहा है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है नारियल, यानी कि ऑप्शन डी। यहाँ पर ये सत्य नहीं होगा, मुझे लग रहा है सफेद या कुछ होगा। आप लोग कमेंट कीजिए तो यहाँ पर ये सही टाइप किया या नहीं, क्योंकि मुझे भी थोड़ा बहुत कंफ्यूज हो रहा है। लेकिन राइट आंसर जो इसका डी ही है, राइट आंसर बिल्कुल डी नारियल है। अब देखेंगे next question, question number thirteen. Tenth class में भी आप लोग इसको पढ़े हैं कि मुकुलन के द्वारा जनन किसमें होता है, हम लोग पढ़े हैं, बताइए किसमें होता है, यीस्ट में, पैरामीशियम में, पेनिसिलियम में या फिर इनमें से सभी में। तो दोस्तों ऑब्वियसली बात है इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा यीस्ट में, यानी कि ऑप्शन सी। तो मुकुलन के द्वारा जो जनन है वो यीस्ट में होता है, ठीक है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा सी। अब देखिए next question, question number fourteen, निम्नलिखित में से कौन मिथ्या फल है, सेब, आम, केला या फिर इनमें से कोई नहीं। तो कौन है जिनमें से जो कि मिथ्या फल है, सेब है, आम है, केला है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सेब, यानी कि ऑप्शन ए। तो निम्नलिखित में से सेब जो है वो मिथ्या फल है। अब देखिए next question, question number fifteen, आपका ज्यादा टाइम बिल्कुल नहीं लेंगे, जल्दी से जल्द हम लोग कंप्लीट करेंगे, कम से कम एक हजार ऑब्जेक्टिव आपका कराएंगे और हंड्रेड परसेंट गारंटी देंगे कि पैंतीस नंबर जो है अब आपके लिए मुश्किल नहीं रहा। जो इस वीडियो को नहीं देखेगा शायद उसके लिए मुश्किल हो, लेकिन आपके लिए नहीं। इसलिए एक छोटी सी रिक्वेस्ट, आप प्लीज इस वीडियो को अपने दोस्तों को शेयर कीजिए ताकि उसका भी ये सिलेबस कंप्लीट हो जाए और ऑब्जेक्टिव का जो टेंशन है, झंझट है, वो खत्म हो जाए। इसी तरीके से आपका सब्जेक्टिव भी बहुत जल्द कराएंगे, लेकिन फिलहाल अभी ऑब्जेक्टिव का चल रहा है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर इसमें से किसमें द्विखंडन पाया, किसमें पाया जाता है, ये सिंपली क्वेश्चन पूछा है, जलकुंभी में, कमल में, अमीबा में या फिर सर्प में। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अमीबा में, यानी कि ऑप्शन सी। तो निम्न में से जो है अमीबा में क्या पाया जाता है, आपका द्विखंडन पाया जाता है। अब देखेंगे next question, question number sixteen, gemmules बनते हैं। जेमुलस जो है वो किसमें बनते हैं, हाइड्रा में, स्पंज में या फिर यीस्ट में या फिर इनमें से सभी में। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा स्पंज में, यानी कि ऑप्शन बी। तो जेमुलस जो है वो स्पंज में बनता है, ठीक है। अब देखेंगे next question, question number seventeen, लीची का खाया जाने वाला भाग क्या कहलाता है। ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा गया है। तो लीची का जो हम लोग भाग खाते हैं, उस भाग को, सफेद वाला भाग को, उसको वो क्या कहलाता है, उसको क्या कहते हैं। इसका जो राइट आंसर है वो है बीज चोल, यानी कि ऑप्शन डी। क्या है, बीज चोल। तो लीची का खाया जाने वाला भाग बीज चोल कहलाता है, बीज चोल। अब देखेंगे next question, question number eighteen, बिना निषेचन के फल निर्माण को क्या कहते हैं। हम लोग जब बिना निषेचन का जो फल निर्माण होता है उसको क्या कहते हैं, अपयुग्मन बात कहते हैं या फिर असंग असंग जनन कहते हैं या फिर अनिषेक जनन कहते हैं या फिर इनमें से सभी, ये आपको ऑप्शन दिया जा रहा था। दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका अनिषेक अनिषेक जनन। क्या है, अनिषेक जनन, ठीक है। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा एटीन का। तो बिना निषेचन के जो फल निर्माण है उस विधि को, यानी कि उस विधि को हम लोग क्या कहते हैं, अनिषेक जनन कहते हैं। अब देखिए next question, question number nineteen, निम्नलिखित में से सही का चुनाव करें। तो आपको यहाँ पर पूछ रहा है कि सही का चुनाव, यानी कि सही ऑप्शन चुनने के लिए कह रहा है, बोलिए स्पॉन्ज का जूस्पोर या फिर पेनिसिलियम में जिम्युलस या फिर शैवाल में कोनिडिया या फिर हाइड्रा की कलिका यानी कि बड, इंग्लिश में उसको क्या बोलते हैं, बड। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है, जैसे कि हम लोगों ने अभी तुरंत देखा जेमुलस पेनिसिलियम जो है वो जेमुलस में नहीं होता है, ठीक है। तो ये तो ये गलत ही हो गया, शैवाल में कोनिडिया है तो होगा ही नहीं। अब यहाँ पर दो ऑप्शन में हम लोग कंफ्यूज है, लेकिन इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, हाइड्रा की कलिका। तो निम्नलिखित में से सही का चुनाव करने के लिए कह रहा तो राइट आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, हाइड्रा की कलिका, ठीक है। नाइनटीन का आपका राइट आंसर डी। अब देखेंगे next question, question number twenty, ईख जिसको हम लोग इंग्लिश में क्या बोलते हैं, शुगर केन। क्या बोलते हैं, शुगर केन। ईख शुगर केन में जो ग्राफ्टिंग नहीं हो सकता है, क्योंकि जो ईख है उसमें ग्राफ्टिंग नहीं हो सकता है, नहीं होता है, क्योंकि क्यों नहीं होता है आपको रीजन यहाँ पर पूछ रहा है, कारण पूछ रहा है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है वेस्कुलर बंडल्स बिखरे होते हैं। वेस्कुलर बंडल जो है वो बिखरे होते हैं, जिसके कारण हम लोग ईख का ग्राफ्टिंग नहीं कर सकते हैं। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा ट्वेंटी का। अब देखेंगे next question, question number twenty one, किसके लिए लैंगिक प्रजनन जिम्मेदार है? तो बताइए, यहाँ पर पूछ रहा है कि द्विगुणित अवस्था को बनाने के लिए या फिर आइडेंटिकल यंग वंश के सृजित हेतु के लिए या फिर विकासवाद में कोई भूमिका नहीं, या फिर एक गुणत यानी कि जिसको हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं हैप्लॉइड अवस्था को बनाने हेतु के लिए। यहाँ पर सिंपली क्वेश्चन पूछ रहा है कि लैंगिक प्रजनन जो है किसके लिए जिम्मेदार है निम्न में से, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा द्विगुणित अवस्था को बनाने के लिए, यानी कि ऑप्शन ए। तो किसके लिए लैंगिक प्रजनन जिम्मेदार है, द्विगुणित अवस्था को बनाने के लिए। अब देखिए next question, question number twenty two, पुदीन जिसको हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं मिंट, ये कायिक प्रवर्धन करता है किसका, सकर का, रनर का, या फिर ऑफसेट का, या फिर राइजोम का, यानी कि परकंद भूस्तरी, ऊपरी भूस्तरी या फिर अंत भूस्तरी, चारों दिया हुआ। तो बताइए पुदीन जो है, पुदीना पुदीना बोलता है वो नहीं, यहाँ पर पुदीन मिंट है, ठीक है। तो ये जो कायिक प्रवर्धन करता है किसका करता है, तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका अंतर्भूस्तरी। क्या है, अंतर्भूस्तरी, जिसको हम लोग इंग्लिश में लिखते हैं, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा, इंग्लिश में बोलते हैं सकर। तो पुदीन कायिक प्रवर्धन करता है अंतर अंतर अंतर्भूस्तरी का, यानी कि सकर का। अब देखिए next question, question number twenty three twenty three, कुकुर जिसको हम लोग बोलते हैं डॉग का संभावित जीवन काल होता है। ये क्वेश्चन भी पूछा गया, जब भी आप लोग पार्क में जाएंगे तो ये सब कुछ लिखा हुआ रहता है कि डॉग का कितना साल जीवन है, शेर का कितना साल है, इसी तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्वेश्चन पूछ रहा है कि जो डॉग है यानी कि कुत्ता है, कुकुर है, कुकुर, ठीक है, उसका संभावित जीवन काल जो कितना होता है, बीस वर्ष, पंद्रह वर्ष, दस वर्ष या फिर पांच वर्ष। तो बहुत लोग पालते होंगे, आप लोग का आंसर इसका आना चाहिए, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका जो राइट आंसर है वो है ट्वेंटी वर्ष। लेकिन एवरेज ट्वेंटी वर्ष है, जैसे कि आदमी के बारे में कहा जाता है कि भाई साठ वर्ष तक जीता है, लेकिन कोई कोई एक्सेप्शन में अस्सी नब्बे तक भी चले जाता है, वो अलग बात है। यहाँ पर भी एवरेज में ट्वेंटी वर्ष आपको राइट आंसर देना है। तो कुकुर का यानी कि कुत्ते का जो संभावित जीवन काल है वो बीस वर्ष तक ही जीता है एवरेज। अब देखेंगे next question, question number twenty four, साख जिसको हम लोग बोलते हैं स्क्वाइन या फिर सुक्वाइन, कोई अपने अपने तरीके से पढ़ता है, लेकिन यहाँ पर हम लोग साख को देखते हैं। साख को वृंद जिसको हम लोग क्या लिखते हैं, स्टोक पर लगाया जाता है। इस प्रकार ग्राफ्ट किए वृक्ष के फल किस पर निर्भर करेंगे। ये जो साख को वृंद पर लगाया गया, इस प्रकार ग्राफ्ट किए जो वृक्ष है इस फल के किस पर निर्भर करेंगे, साख पर, वृंद पर या फिर ये भी दोनों पर। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है, थोड़ा बैकग्राउंड वॉइस आ रहा होगा बट आप लोग ध्यान दीजिए, ट्वेंटी फोर का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा साख, यानी कि ऑप्शन ए, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव कह रहा है कि अगुणित कोशिकाओं के संलयन की प्रक्रिया को क्या कहते हैं। ये जो अगुणित कोशिकाओं के संलयन की प्रक्रिया है, इस प्रक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, आपको ये क्वेश्चन पूछ रहा है। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका संयुग्म, यानी कि सिनगेमी, ठीक है, ऑप्शन डी संयुग्म। तो अगुणित कोशिकाओं के संलयन की प्रक्रिया को जो है संयुग्मन कहते हैं, ठीक है, संयुग्मन कहते हैं, यानी कि इंग्लिश में उसको बोलते हैं सिनगेमी। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका हो जाएगा छब्बीस। डैश में पत्तियों के खंडों द्वारा कायिक प्रजनन होता है। यहाँ पर क्वेश्चन देखिए छब्बीस नंबर क्या बोल रहा है कि डैश में पत्तियों के खंडों द्वारा कायिक प्रजनन होता है। तो अब यहाँ पर आप लोग आंसर कमेंट करेंगे क्योंकि ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है और इस तरीके का क्वेश्चन पहले फिल इन the blanks में पूछा जाता था बिहार बोर्ड में, लेकिन अब वैसा नहीं है, अब आपको ऑब्जेक्टिव में इसी तरीके से पूछा जाएगा, ठीक है। और चाहे आप कोई भी बोर्ड से, इससे कोई मतलब नहीं बनता क्योंकि ऑब्जेक्टिव जो है अब यही ऑब्जेक्टिव कोई कोई बोर्ड में क्या होगा वहां पर ये चार ऑप्शन नहीं देगा, बस अति लघु में पूछ लेगा, इसलिए कोई टेंशन नहीं है। बाकी आप चाहे कोई भी बोर्ड से। यहाँ पर क्वेश्चन क्या पूछ रहा है वो देखते हैं। डैश में पत्तियों के खंडों द्वारा कायिक प्रजनन होता है। तो दोस्तों यहाँ पर जो इसका आंसर होगा छब्बीस का वो होगा बायोफिल्म एवं केलेंचोए। क्या लिखा हुआ? बायोफिल्म एवं केलेंचोए। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। तो बायोफिल्म एवं केलेंचोए में जो है पत्तियों, इसका जो पत्तियों में क्या होता है, खंडों द्वारा कायिक प्रजनन होता है। अब देखिए next question, question number twenty seven, रात में खिलने वाला पुष्प साधारणतः क्या होता है? हल्के होते हैं, छोटे होते हैं, चमकीले रंगों वाले होते हैं या फिर गच्छों में खिले होते हैं। मतलब कह रहा है कि भाई जो रात में जो खिलता है, जो जो फूल जो खिलता है, जो पुष्प जो खिलता है वो क्या होता है? हल्का होता है, छोटा होता है, या फिर बंडल में होता है, गुच्छा में होता है, या फिर चमकीले रंगों वाला होता है। तो देखिए दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा छोटे होते हैं, यानी कि ऑप्शन बी। तो रात में जो भी पुष्प खिलते हैं वो अक्सर क्या होता है, साधारण क्या होता है दोस्तों, वो छोटे होता है। अब देखेंगे next question, question number twenty eight, उभयलिंगी प्राणी है। बताइए निम्न में से कौन उभयलिंगी प्राणी है? मुर्गी, सांप या फिर दोनों या फिर केचुआ। तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका केचुआ। टेंथ क्लास में भी लोग पढ़े हैं, ठीक है, केचुआ यानी कि ऑप्शन डी, केचुआ जो है वो उभयलिंगी प्राणी होता है। देखिए next question, question number twenty nine, निम्न में से कौन द्विगुणित संरचना है? बताइए निम्न में से कौन द्विगुणित संरचना है? अंडाणु, शुक्राणु, युग्मनज या फिर इनमें से सभी। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है उनतीस का वो आप लोग कमेंट करेंगे, क्योंकि एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए छोड़ते हैं, आप लोग कमेंट नहीं करते हैं, मुझे सही नहीं लगता, इसलिए आप लोग प्लीज कमेंट करें कि निम्न में से कौन द्विगुणित संरचना है। तो अंडाणु है, शुक्राणु है, युग्मनज है या फिर इनमें से सभी, ये आप लोग कमेंट करके मुझे बताएंगे। इसका आंसर मैं नेक्स्ट पार्ट में आपको बताऊंगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस याद रखिएगा, ठीक है। अब देखिए next question, question number thirty, जन्म से लेकर प्राकृतिक मृत्यु के बीच की अवस्था को कहते हैं। एक जन्म से लेकर के प्राकृतिक मृत्यु के बीच, नेचुरल जो डेथ होता है यानी कि मौत तक, जन्म से लेकर के मौत के बीच का जो अवस्था है उसको हम लोग क्या कहते हैं? जीवन काल, जीवन चक्र। इसमें लोग अक्सर कंफ्यूज होते हैं, ठीक है। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका जीवन काल, जीवन काल, ठीक है। तो जन्म से लेकर जब आप पैदा हुए और मरने तक उस जीवन को हम लोग क्या कहते हैं? जीवन काल। अब देखिए next question, question number thirty one, आकारिकी तथा आनुवंशिकी रूप से रूप से समान जीवों को कहते हैं। मतलब पूछ रहा है कि आकारिकी और आनुवंशिकी के रूप से समान जीवों को क्या कहते हैं? क्लोन, सोमा क्लोन, यानी कि एक आकार से और एक आनुवंशिक रूप से वो दोनों जीव जो है समान है। अब उस जीव को हम लोग क्या कहेंगे, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा क्लोन, यानी कि ऑप्शन ए। बहुत सारे जो एंड्रॉइड मोबाइल यूज करते हुए उसको, वैसे तो आप एंड्रॉइड मोबाइल यूज करते हैं, मैं ये कह रहा हूँ कि कोई कोई ऐप होता है जिसका क्लोन बनाया जाता है। जैसे कि पहले क्या होता था, व्हाट्सएप का दो तीन ऐप मिलता था, तो व्हाट्सएप ओरिजिनल हो गया और उसके साथ जो मिलता है उसको क्लोन बोलते हैं, ठीक है। इसी को क्लोन यानी कि एक जैसा जीव, एक जैसा आनुवंशिक और एक जैसा आकार होता है, तो उन जीव को हम लोग क्लोन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? क्लोन। इंग्लिश में लिखते हैं C L O N E, clone, ठीक है।
चलिए ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। अब देखेंगे next question, question number thirty two, amoeba में प्रजनन किस प्रकार होता है? कोनिडिया, कालिया, कलिया, उसके बाद एक लिखा हुआ है जिम्यूल्स या फिर द्विखंडन द्वारा। जो अमीबा में जो प्रजनन होता है, हम लोग टेंथ क्लास में पढ़े अमीबा अमीबा में प्रजनन किस प्रकार होता है, तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा द्विखंडन द्वारा, यानी कि ऑप्शन डी। तो अमीबा में जो प्रजनन है वो द्विखंडन द्वारा होता है। ठीक, अब देखेंगे next question, question number thirty three, Penicillium में प्रजनन होता है कैसे? कलिका द्वारा, विखंडन द्वारा या फिर जेम्यूल। तो यहाँ पर आप लोग को कंफ्यूज नहीं होना, अमीबा में जो है द्विखंडन द्वारा होता है और वहीं पे पेनिसिलियम का पूछ दे, ठीक है, तो यहाँ पर भी इसका राइट आंसर क्या होगा? कोनिडिया। क्या हो जाएगा? कोनिडिया। तो पेनिसिलियम में जो प्रजनन है वो कोनिडिया द्वारा होता है, यानी कि थर्टी थ्री का आपका राइट आंसर ऑप्शन डी होगा और थर्टी टू का भी डी होगा, द्विखंडन द्वारा, अमीबा में द्विखंडन, पेनिसिलियम में कोनिडिया, कोनिडिया। इसमें लोग अक्सर कंफ्यूज होते हैं, यही राइट आंसर आपका होगा। अब देखेंगे next question, question number thirty four, मासिक चक्र किसमें होता है? बंदर में, कपि में, मानव में या फिर सभी में? तो दोस्तों मासिक चक्र जो होता है वो किसमें होता है? तो बहुत लोग यहाँ पर मानव बोलेंगे क्योंकि सही बात है मानव में तो होता ही है, और कपि और बंदर के बारे में हम लोग जानते नहीं है, लेकिन इसका जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन डी, सभी में। तो मासिक चक्र जो है वो सभी में होता है। अब देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आपका हो जाएगा थर्टी फाइव, जो कि यहाँ पर एंड हो रहा है इस सीरीज का। अब हम लोग थर्टी फाइव यहाँ पर क्वेश्चन है रखा हुआ, करवा देते हैं। देखिए थर्टी फाइव जो क्वेश्चन है क्या है, निम्नलिखित में से किसमें ऑस्ट्रस साइकिल नहीं होता है? बताइए निम्न में से कौन है जिसमें ऑस्ट्रस साइकिल नहीं होता है? तो थर्टी फाइव का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा बंदर की। तो बंदर में जो है ऑस्ट्रिच साइकिल नहीं होता, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर आपका ये जो है पार्ट वन सीरीज कंप्लीट होता है। पार्ट टू नेक्स्ट वीडियो में पार्ट टू करेंगे और वहां पर जो है आपको पार्ट टू में थर्टी सिक्स से शुरू करेंगे। कितना से? थर्टी सिक्स क्वेश्चन से शुरू करेंगे। इसी तरीके से आपका पंद्रह बीस वीडियो में, बीस पच्चीस जितना भी वीडियो में आपका एक हज़ार हो सकता है, किसी में पचास ऑब्जेक्टिव करवा दे, किसी में साठ करवा दे, तो आपका पंद्रह से बीस वीडियो में एक हज़ार ऑब्जेक्टिव कंप्लीट करवा देंगे। और मैं आपको गारंटी देता हूं अगर आप ये एक हज़ार ऑब्जेक्टिव को कर लेते हैं तो आपका पैंतीस में से पैंतीस मार्क्स कोई नहीं लेके जाएगा और आपको ऑब्जेक्टिव का टेंशन लेना ही नहीं है। हो सकता है इसी ऑब्जेक्टिव की वजह से कई सब्जेक्टिव आपका बन जाए, ठीक है। तो आपको बस सभी सीरीज को देखना है, पार्ट टू पार्ट वन। पहले बार अगर चैनल पे जुड़े हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो भी video part two part three डलेगा आपको आ जाएगा। और मैंने फिजिक्स का पहले ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर दिया है, ठीक है। उसी तरीके से केमिस्ट्री का भी जल्द आ रहा है, आप लोग जरूर देखिएगा। चलिए फिर मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग पढ़ाई करते रहिए। All the very best.